हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। यदि आप शिक्षक बनना चाहते हैं, job सर्च कर रहे हैं, तो बिल्कुल आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से जितने भी विज्ञापन जारी होते हैं शिक्षक भर्ती के, चाहे वह सरकारी हो, प्राइवेट हो या अलग डिपार्टमेंट की vacancy जो कि स्टूडेंट्स को नहीं पता लगती है, बिल्कुल समय पर आप लोगों को सूचना दी जाती है। जिस भी राज्य की vacancy जारी होती है तो समय से पहले वीडियो बनाया जाता है। आप लोग रेगुलर रहें, वीडियो लगातार देखते रहें, ताकि आप लोगों के राज्य की जैसे ही vacancy निकलती है तो अंतिम तिथि से पहले आप लोग आवेदन कर सकें। तो चलिए देख लेते हैं इस वीडियो में जो है विधान सचिवालय भर्ती की बात करेंगे। जब मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी vacancy जहां पर बहुत ही जो है कम क्वालिफिकेशन मांगी गई है और कैंडिडेट को जो है सरकारी स्थायी नौकरी चाहिए, तो ऐसा वीडियो भी जो है वो बनाया जाना चाहिए जहां केवल टेंथ पास स्टूडेंट भी जो है अप्लाई कर पाएँ, ट्वेल्थ पास स्टूडेंट भी अप्लाई कर पाएँ। ठीक है, सरकारी स्थायी नौकरी रहने वाली है, विधान सचिवालय से ये vacancy आई है। इस वीडियो में हम दो विज्ञापन की बात करेंगे, जिसमें एक में केवल जो है साक्षात्कार इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन रहेगा और दूसरा जो विज्ञापन है उसमें रिटन एग्जाम होगा। सभी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। वेतन 25,500 से लेकर 81,000 तक और साथ में जो सरकारी भत्ते होते हैं एच आर ए, डी ए, ठीक है, सभी अनुमान्य भत्ते जो हैं इसमें इंक्लूड रहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं, एज देख लेते हैं, क्वालिफिकेशन देख लेते हैं, दोबारा से नोटिफिकेशन में vacancy कहाँ से जारी हुई है, ये सारी चीज़ें समझते हैं। तो सबसे पहले जो विज्ञापन संख्या three oblique two thousand twenty three data entry operator की जो vacancy है, जिसमें सैलरी काफ़ी अच्छी है, लेवल फोर के अकॉर्डिंग, लेवल फोर के अकॉर्डिंग सैलरी है तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ जो है बेसिक पे है और इक्यासी हज़ार सौ इसके साथ नियमानुसार अन्य अनुमान्य भत्ते भी जो है यहाँ पर आप लोगों को दिए जाएंगे। last date रहेगी इक्कीस जनवरी दो हज़ार चौबीस, क्योंकि आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं, तो इक्कीस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक जो है आप लोग आवेदन कर पाएंगे। नेक्स्ट जो vacancy कार्यालय परिचारी की है और बिल्कुल सरकारी स्थायी नौकरी रहेगी। यहाँ पर जो है वेतन अठारह हज़ार बेसिक पे रहेगी, छप्पन हज़ार नौ सौ तक आपकी सैलरी और साथ में जो है सभी सरकारी अनुमान्य भत्ते। last date जो है इसकी भी जो है इक्कीस जनवरी दो हज़ार चौबीस है। तो अगर आप आवेदन करना चाहें, vacancy कहाँ से आई है, तो चलिए बिहार विधानसभा सचिवालय पटना से जो है ये vacancy है। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहते हैं ऑनलाइन जो है आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है परीक्षा या साक्षात्कार, अभी जो है फिलहाल साक्षात्कार के माध्यम से ही सिलेक्शन यहाँ पर हो रहा है। अगर चालीस हजार से अधिक यहाँ पर आवेदन आ जाते हैं तब जो है यहाँ पर डिसाइड किया जाएगा कि एग्जाम हो। ठीक है, फिलहाल जो है वो केवल इंटरव्यू रहेगा, नोटिफिकेशन में ये चीज़ मेंशन की गई है। कुल जो है कितने vacancy आई है, तो पदों की कुल संख्या बैकलॉग बैकलॉग सहित चौवन जो है यहाँ पर पद आए हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है इन्होंने कंडीशन क्या क्या रखी है वो हम देख लेंगे। अभ्यर्थी का जो है भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है। राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा मैट्रिक या समकक्ष उत्तीर्ण परीक्षा, यानी टेंथ किया है, ट्वेल्थ किया है, ग्रेजुएट पास है, तो सभी अप्लाई करें और कुछ नहीं यहाँ पर चाहिए। आरक्षण का लाभ जो है वो केवल उन्हीं अभ्यर्थियों को मिलेगा जो कि बिहार राज्य के स्थायी निवासी हैं, ठीक है, बाकी जो है जनरल में ही काउंट किए जाएंगे। न्यूनतम आयु जो है 18 वर्ष है और अधिकतम पुरुषों की 37 वर्ष है। इसके अलावा सामान्य जो महिला हैं, पिछड़ा वर्ग है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग है, पुरुष एवं महिला 40 वर्ष। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति यहाँ पर जो है 42 ईयर रखी गई है। और ये केवल बिहार राज्य के कैंडिडेट को ही जो है इसमें फ़ायदा होगा कि जो एस सी एस टी की पुरुष या महिला है उनकी उम्र 42 यहाँ पर ईयर रखी गई है, ठीक है। सामान्य कैटेगरी की जो महिला वर्ग है उसकी अधिकतम आयु 40 वर्ष है। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि उम्मीदवार की संख्या जो है चालीस हजार से अधिक होने पर कार्यालय परिचारी के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु एक प्रारंभिक परीक्षा ओएमआर उत्तर पुस्तिका आधारित बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ परीक्षा आयोजित की जा सकती है। यानी फिलहाल तो नहीं है, ये एप्लीकेशन फॉर्म पर ही निर्भर करेगा। उपयुक्त पदों पर साक्षात्कार के अधीन उम्मीदवारों का परीक्षाफल सीधी भर्ती हेतु घोषित किया जाएगा। नेक्स्ट जो vacancy है उसे भी देख लेते हैं हम। डाटा एंट्री ऑपरेटर की है ये vacancy और यहाँ पर जो है एग्जाम रहेगा बिल्कुल। कुल जो है यहाँ पर 40 पदों की संख्या आई है। यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है इंटरमीडिएट ट्वेल्थ पास स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं या फिर इसके समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण की हो। साथ में जो है यहाँ पर एक अनिवार्य योग्यता चाहिए कंप्यूटर पाठ्यक्रम में प्रमाण पत्र, ठीक है, ये भी जो है होना चाहिए, जिसे अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद या कंप्यूटर पाठ्यक्रम के इलेक्ट्रॉनिक प्रत्यायन विभाग D O E A C C की मान्यता हो या D E O A C द्वारा विहित विषयों के पाठ्यक्रम और अवधि के संदर्भ में ओ स्तर के ओ लेवल का जो डिप्लोमा होता है इन कंप्यूटर एप्लीकेशन DCA या कंप्यूटर दक्षता जांच, ठीक है। और ये भी आप देखें आठ हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति कंप्यूटर पर हो, तो ये डाटा एंट्री ऑपरेटर की है, तो कंप्यूटर से संबंधित जो है डिप्लोमा या डिग्री यहाँ पर मांगी गई है। उम्र जो है वही है, न्यूनतम 18 वर्ष है सामान्य कैटेगरी की और अधिकतम जो है पुरुष की 37 वर्ष है और महिला की 40 वर्ष है। परीक्षा की पद्धति यहाँ पर देखें, दो चरणों में जांच या परीक्षा ली जाएगी। पहले में तो प्रारंभिक परीक्षा होगी और syllabus भी इन्होंने जारी कर दिया है, वस्तुनिष्ठ जो है यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे। हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण कंप्यूटर आधारित जांच परीक्षा और एमएस ऑफिस वर्ड प्रोसेसिंग जांच परीक्षा, ठीक है।
तो यहाँ पर प्रारंभिक परीक्षा जो है उसका syllabus इन्होंने बताया है। सामान्य अध्ययन जिसमें समसामयिकी विषय, भारत और इसके पड़ोसी देश, सामान्य विज्ञान और गणित, सामान्य विज्ञान, गणित, इसके अलावा जो है रीजनिंग, मानसिक क्षमता एवं तार्किक विचार, ये आपका जो है यहाँ पर पूछा जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है परीक्षा का पाठ्यक्रम भी जारी कर दिया गया है, कैसे अप्लाई करेंगे ये सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। तो यहाँ पर परीक्षा जो है दो चरणों में होगी। एक तो आपका जो है प्रारंभिक परीक्षा रिटर्न जो है आप लोगों का ऑब्जेक्टिव टाइप जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे एग्जाम में, और दूसरा जो है कंप्यूटर आधारित आपकी जांच परीक्षा रहेगी। फीस की अगर हम बात कर लें तो दोनों ही विज्ञापन में बिहार राज्य के मूल निवासी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, 40% या इससे अधिक दिव्यांग अभ्यर्थी और राज्य के मूल निवासी, ये सभी बिहार राज्य के कैंडिडेट के लिए, किसी भी वर्ग की महिला अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन आवेदन की फीस जो है वो यहाँ पर 150 रखी गई है। ठीक है, ये केवल बिहार राज्य के मूल निवासी जो भी एस सी, एस टी या फिर यहाँ पी डब्ल्यू डी या फिर कोई भी किसी भी कैटेगरी की महिला, जनरल कैटेगरी की इंक्लूड 150 यहाँ पर रखे गए हैं एप्लीकेशन फीस। इसके अलावा जो है बाहरी राज्य के कैंडिडेट चाहे किसी भी कैटेगरी में आते हों, छः सौ रुपये यहाँ पर फीस रहेगी। तो ये complete जानकारी मैंने आप लोगों को दी। अगर कोई भी इंटरेस्टेड है कैंडिडेट, टेंथ पास कर ली है तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं कार्यालय परिचारी के लिए। और ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर ली है, कंप्यूटर का डिग्री या डिप्लोमा है, तो वो दूसरे विज्ञापन में यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, सभी राज्यों के कैंडिडेट जो है यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। बिल्कुल सरकारी स्थायी नौकरी है और मुझे लगता है कि अगर नौकरी पानी है तो उसके लिए दूर या पास नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि govt job पाना इस टाइम जो है वो बहुत ही मुश्किल है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.